Hello students, contract first का फाइव नंबर क्वेश्चन आज हम पढ़ेंगे कि प्रतिफल क्या है, यह कितने प्रकार का होता है। प्रतिफल क्या है, यह कितने प्रकार का होता है। What is consideration, what are the various kinds of consideration, यानी कि प्रतिफल क्या है, यह कितने प्रकार का होता है। कई बार एग्जाम में इस प्रकार का क्वेश्चन आ सकता है। कॉन्ट्रैक्ट फर्स्ट का फाइव नंबर क्वेश्चन आज हम पढ़ रहे हैं। तो प्रतिफल की जो परिभाषा है Indian Contract Act अठारह सौ बहत्तर सेक्शन टू डी में दी गई है। कहाँ दी गई है? Indian Contract Act अठारह सौ बहत्तर सेक्शन टू डी में दी गई है। याद रखना, सेक्शन टू डी में दी गई है। एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के लिए क्या कंसिडरेशन का होना क्या है, कंपलसरी है, तभी वो क्या है कि लीगली कॉन्ट्रैक्ट कहलाएगा। मतलब एक वैध सुविधा के लिए मतलब प्रतिफल होना आवश्यक है। विदाउट कंसिडरे कंसिडरेशन के क्या जो एग्रीमेंट होता है वो क्या होता है, वॉइड होता है। क्या होता है? वॉइड होता है, शून्य होता है। क्या होता है? शून्य होता है। विदाउट कंसिडरेशन के अगर कोई एग्रीमेंट है तो वो वॉइड होता है, शून्य होता है। तो आप लिख सकते हैं मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट के लिए, एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के लिए यानी विधि मान्य सुविधा के लिए कंसिडरेशन का होना क्या है, कंपलसरी है, आवश्यक है। तो Indian Contract Act अठारह सौ बहत्तर सेक्शन टू डी में जो परिभाषा दी गई है वो इस प्रकार दी गई है कि जब कि वचनदाता की वासा पर यानी कि इच्छा पर, यानी प्रोमिसर जो होता है उसकी इच्छा पर, क्या प्रोमिसी जो होता है क्या करता है, कोई एक्ट करता है या एक्ट नहीं करने का क्या करता है, प्रोमिस करता है, तो क्या वो क्या कहलाएगा? तो फर्स्ट पर्सन के लिए क्या होगा, वो कंसिडरेशन होगा। क्या होगा? कंसिडरेशन होगा, प्रतिफल होगा उस एक्ट के लिए। ठीक है, तो थोड़ा यह हम एग्जाम्पल से थोड़ा समझ सकते हैं, एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। जैसे ए जो है वो क्या है कि हज़ार रुपये में यानी वन थाउजेंड में बी की साइकिल खरीदने का क्या करता है, प्रपोजल करता है, यानी प्रस्ताव करता है। वो बी जो है अपनी साइकिल जो है हज़ार रुपये में बेचने में एग्री हो जाता है। ठीक है, जो बी जो है अपनी साइकिल है ए को हज़ार रुपये में बेचने का बेच बेचने के लिए एग्री हो जाता है, यानी सहमत हो जाता है। ठीक है, तो ए के लिए जो साइकिल है वो कंसिडरेशन है और वन थाउजेंड रुपीज़ जो बी के लिए क्या है, Consideration है। ठीक है, तो ये तो क्या हो गया, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अगर इस प्रकार का ए बी अगर मतलब इसी प्रकार का कोई दूसरा कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, कोई व्हीकल खरीदने का कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं या प्रॉपर्टी खरीदने का कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, तब उस कॉन्ट्रैक्ट में अगर क्या है कि दोनों नहीं एक दूसरे के लिए क्या है कि Consideration है तो वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कहलाएगा। बिना इन Consideration के कॉन्ट्रैक्ट हो ही नहीं सकता। अगर किया गया है तो उस पर किया गया है तो वो क्या होगा, वॉइड होगा। जैसे यह दू, दूसरी एग्जांपल से इसको हम समझ सकते हैं। जैसे ए जो है हज़ार रुपये क्या बी को देता है विदाउट Consideration के। ए जो है हज़ार रुपये बी को देता है विदाउट Consideration के, मतलब कोई भी चीज़ बिना लिए हज़ार रुपये देता है, तो इस प्रकार का एग्रीमेंट जो है क्या है, वॉइड है, यानी शून्य है। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम प्रतिफल की क्या डेफिनेशन देखते हैं। डेफिनेशन जो है एक तो पोलक ने दे रखी है, दूसरी डेफिनेशन है हैंसन की। पहली पोलक की, दूसरी हैंसन की। ठीक है, पोलक क्या कह रहे हैं? पोलक कह रहे हैं किसी पक्षकार द्वारा कोई कार्य करने या करने से प्रवृत्त रहने, यानी कि कोई नहीं कार्य करने के लिए या या ऐसा कोई कार्य करने या करने से प्रवृत्त रहने का वचन देना ही वह मूल्य है जिसके बदले उसके दूसरे पक्षकार के वचन का क्रय किया जाता है और ऐसा वचन परिवर्तनीय होता है, तो वो क्या कहलाता है? Consideration कहलाता है। दूसरी परिभाषा अनसन की है। अनसन क्या कह रहा है? प्रतिफल जो है वह वस्तु है जिसे किया जाए या करने से प्रवृत्त रहा जाए, सहन किया जाए, या जिसे करने का प्रोमिस किया जाए यानी वचन दिया जाए, या जिसको वचन ग्रहीता जो है वचन के संबंध में करने से प्रवृत्त रहता है या सहन करता है, तो वो Consideration कहलाता है। ठीक है, तो इस प्रकार यानी कि पोलक की और एंसन की डेफिनेशन दी गई है प्रतिफल की। अब हम प्रतिफल के आवश्यक तत्व पढ़ते हैं भी एक Consideration में मतलब क्या क्या आवश्यक तत्व हो सकते हैं। पहला जो आवश्यक तत्व है प्रतिफल वचनदाता की क्या है कि डिजायर पर पर दिया जाना चाहिए। ठीक है, जैसे कि ए जो है हज़ार रुपये में बी की साइकिल खरीदने का क्या करता है, प्रपोज करता है, यानी कि प्रपोज करता है, तो यहाँ जो ए है क्या कहलाएगा, प्रोमिसर कहलाएगा। ठीक है, यानी कि डिजायर ऑफ प्रोमिसर, यानी इच्छा जो है अपनी क्या है कि हज़ार रुपये में बी की साइकिल खरीदने की है, तो जो प्रतिफल जो है किसकी इच्छा पर आना चाहिए, ए की इच्छा पर आना चाहिए। प्रतिफल कौन देगा, बी देगा, यानी प्रतिफल वचन ग्रहीता, अब वचन ग्रहीता बी कहलाएगा, यानी कि इसको प्रोमिसी कहेंगे। क्या कहेंगे, प्रोमिसी कहेंगे। यानी कि प्रतिफल कौन दे सकता है, मतलब प्रतिफल वचन ग्रहीता या अन्य व्यक्ति या इसकी ओर से कोई अन्य व्यक्ति द्वारा क्या कि दिया जा सकता है, यानी कि प्रोमिसी और एनी अदर पर्सन द्वारा दिया जा सकता है। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट। तीस, तीसरा इसका आवश्यक तत्व है Consideration का भी, Consideration जो है प्रतिफल जो है, ठीक है, प्रेजेंट में भी हो सकता है यानी वर्तमान में भी हो सकता है, पास्ट भी हो सकता है, भूतकाल में भी हो सकता है, ठीक है, भविष्य में भी दिया जा सकता है यानी फ्यूचर में भी Consideration दिया जा सकता है। वो थोड़ा हम आगे पढ़ेंगे डिटेल में थोड़ा, मतलब प्रतिफल मतलब प्रेजेंट कैसा होता है, पास्ट कैसा होता है और फ्यूचर कैसा होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, चार नंबर जो चार नंबर जो आवश्यक तत्व है प्रतिफल का, प्रतिफल कोई कार्य करने के लिए, कोई एक्ट करने के लिए या यानी not act करने के लिए क्या की क्या की प्रोमिस होता है। क्या होता है? प्रोमिस होता है। थोड़ा एग्जाम्पल यहाँ समझते हैं कि न करने के लिए क्या हो सकता है। जैसे कि ए है, ठीक है, और बी का आमने सामने मकान है। अब ए जो है बी को हज़ार रुपये देता है और ये मतलब, मतलब क्या प्रपोज कर, यानी कि प्रपोजल करता है कि बी जो है क्या ए की मकान की तरफ से कोई खिड़की नहीं खोलेगा। तो इसके प्रकार एक्ट जो है न करने के लिए भी हो सकता है। अब जो बी है हज़ार रुपये ले लेता है और इसकी तरफ कोई खिड़की नहीं खोलता है मकान की। तो इस प्रकार कोई कार्य करने के लिए भी, मतलब कोई कार्य करने या न करने के लिए भी क्या होता है, वचन होता है। Consideration में क्या होता है, Consideration में कोई प्रोमिस होता है। फाइव नंबर जो आवश्यक तत्व है, क्या प्रतिफल क्या मूल्यवान होना चाहिए, वैल्यूबल होना चाहिए। मतलब प्रतिफल में प्रतिफल अधिक भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, मिनिमम मतलब कितना हो सकता है, मतलब ये तो कोर्ट डिसाइड करता है कि प्रतिफल मिनिमम कम से कम कितना हो सकता है। जैसे यहाँ थोड़ा एग्जांपल समझ लेते हैं। जैसे ए जो है बी की साइकिल दस रुपये में क्या है कि खरीदने का क्या करता है, मतलब प्रोमिस कर यानी प्रपोजल करता है, और बी जो है दस रुपये में बेचने के लिए एग्री हो जाता है। तो यहाँ जो दस रुपये जो है वो भी Consideration क्या है, क्या है, वैल्यूबल है, यानी माना जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार का कोई है तो वो प्रतिफल कहलाएगा। प्रतिफल कम से कम ही हो सकता है और अधिक से अधिक भी हो सकता है। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट, फाइव सिक्स इसका आवश्यक तत्व है प्रतिफल का क्या होना, लीगली होना यानी वैध होना चाहिए। ठीक है, जिसका कि कानून उसको मान्यता दे। ठीक है, ये छह आवश्यक तत्व हो गए प्रतिफल के। प्रतिफल वचनदाता की वाचा यानी डिजायर ऑफ प्रोमिसर पर दिया जाना चाहिए। प्रतिफल वचन ग्रहीता या अन्य व्यक्ति द्वारा दिया जा सकता है। प्रतिफल प्रेजेंट में हो सकता है, पास्ट में, फ्यूचर में भी हो सकता है। ठीक है, प्रतिफल कोई एक्ट करने के लिए, कोई कार्य करने के लिए या न करने के लिए भी हो सकता है। Consideration क्या वैल्यूबल होना चाहिए, कंसिडरेशन लीगली होना चाहिए। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ते हैं काइंड्स ऑफ Consideration, ठीक है, प्रतिफल के प्रकार। प्रतिफल जो है कितने प्रकार का होता है? प्रतिफल जो होता है वो तीन प्रकार का होता है, यानी कि मेन मेनली तो थ्री मतलब प्रकार का होता है, ठीक है। पहला जो है मतलब प्रेजेंट Consideration, दूसरा भूतकालीन प्रतिफल, तीसरा जो है भविष्यकालीन प्रतिफल, यानी प्रेजेंट Consideration, पास्ट Consideration और फ्यूचर Consideration। यानी प्रतिफल जो होता है वो तीन प्रकार का होता है। अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए काइंड्स ऑफ Consideration, यानी प्रतिफल जो होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, तो आप लिख सकते हो प्रेजेंट प्रतिफल Consideration, ठीक है, पास्ट Consideration, फ्यूचर Consideration। यानी प्रतिफल जो होता है वो तीन प्रकार का होता है। थोड़ा यहाँ एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। यानी प्रेजेंट प्रतिफल जो है, ठीक, प्रेजेंट प्रतिफल क्या मतलब क्या है, जैसे कि एग्जाम्पल तौर पर समझ लेते हैं। जैसे कि ए जो है, ठीक है, एग्जाम्पल से इसको हम थोड़ा समझ सकते हैं। जैसे कि ए के पास एक मोटरसाइकिल है, ठीक है, मोटरसाइकिल है और मोटरसाइकिल की कॉस्ट है वो पचास हज़ार रुपये है, ठीक है। वो अपनी मोटरसाइकिल जो है पचास हज़ार रुपये बेचने में बी को क्या करता है, प्रस्ताव करता है। और बी जो है तुरंत इसको पचास हज़ार रुपये दे देता है और तुरंत ये बी ए जो है अपनी मोटरसाइकिल का कब्जा बी को दे देता है। तो इस प्रकार का जो Consideration है तो वो क्या कहलाएगा, प्रेजेंट कहलाएगा। क्या कहलाएगा, प्रेजेंट कहलाएगा, ठीक है। दूसरा भूतकालीन प्रतिफल यानी पास्ट Consideration। पास्ट Consideration को एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं। जैसे कि ए जो है, ठीक है, बी के जो फैमिली होती है, यानी कि फैमिली की क्या करता है, सर्विस करता है, मतलब सेवा करता है, यानी परिजनों की सेवा करता है। ए जो है बी के परिवार की सेवा करता है, यानी कि क्या करता है, फैमिली की सर्विस करता है। और बी जो है तीन साल के बाद, तीन साल के बाद, तीन वर्ष के बाद क्या करता है, ए को क्या है कि दस हज़ार रुपये देने का प्रोमिस करता है, यानी वचन करता है, ठीक है, प्रोमिस करता है और वचन करता है, ठीक है। तो इस प्रकार का जो Consideration है, अगर तीन साल के बाद, ठीक है, ए को दस हज़ार रुपये देने का बी क्या करता है, प्रोमिस करता है, तो इस प्रकार का भूतकालीन प्रतिफल कहलाएगा, ठीक है। फ्यूचर Consideration जो है, थोड़ा यहाँ एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। फ्यूचर Consideration किसे कहते हैं, फ्यूचर Consideration मतलब से क्या मतलब होता है, एग्जाम्पल से समझ लेते हैं थोड़ा। जैसे कि ए जो है, ठीक है, ए जो है 21 दिसंबर 2020 को, ठीक है, 21 दिसंबर 2020 को बी का घर 15 लाख में खरीदने का क्या करते हैं, मतलब एग्रीमेंट करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, 15 लाख में मतलब खरीदने का क्या करते हैं, एग्रीमेंट करते हैं, यानी सुविधा करते हैं, ठीक है। लेकिन जो पोजेशन जो है प्रॉपर्टी का वो 21 मार्च 2020 को दिया जाना है। अब जो Consideration मिलेगा वो कब मिलेगा, 21 मार्च दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस को मिलेगा। मतलब ये इस प्रकार का अगर कोई Consideration है तो उसको क्या कहलाएंगे, फ्यूचर Consideration कहेंगे, ठीक है। Okay students.